आप सत श्री अकाल दोस्तों, मैं Dr Shaista Khan आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि HHO का वन ईयर Meridianology Course चल रहा है सभी के लिए, और उसमें हम लोग चर्चा कर रहे हैं लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन के बारे में। तो आज मैं आपसे चर्चा करूंगी एल आई फोर्टीन के बारे में, यानी लार्ज इंटेस्टाइन का पॉइंट नंबर चौदह। कहाँ पर होती है इसकी लोकेशन और किन किन बीमारियों में हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, I S के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, लोकेशन आप सभी को दिख ही रही है कहाँ पर होती है। हमारा एल आई इलेवन जो हमारा यहाँ पे है, इसको हम लोग एक पॉइंट मान के चलते हैं, जंक्शन मान के चलते हैं। यहाँ पर होता है जहाँ पर हमारी जो हमारी क्रीज है वो ख़त्म होती है, इससे सेवन कोण ऊपर, तो इस जगह पर एग्जैक्टली यहाँ पर होगा आपका एल आई फोर्टीन। कौन कौन सी बीमारी में हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं गाइस? सबसे ज़्यादा देखिए आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमारे आर्म के पास है, तो ऑफकोर्स हमारी शोल्डर या हमारे बाजू से जुड़ी हुई कोई समस्याएं हैं, दर्द है या कोई और समस्या है, कुछ लोग हाथ पूरा ऊपर नहीं उठा पाते, तो उस सिचुएशन में भी आप एल आई फोर्टीन का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योर कर सकते हैं। ध्यान रहे कि जो पॉइंट है वो दोनों साइड पर चलता है बॉडी के, जो मेरिडियन है, तो अगर इस बाजू पर आप प्रेस करेंगे तो इस बाजू पर भी प्रेस करना है, ठीक है। साथ ही साथ अगर गले में सूजन है तो उसको बहुत अच्छे से क्योर करता है एल आई फोर्टीन। अगर आंखों की ब्राइटनेस आपको बढ़ानी है, जैसे कि अगर आपको ब्लर विजन है या प्रॉपर आपको लगता है कि दिखता नहीं है, ख़ास तौर पे जिनके करीब की निगाह में कोई दिक्कत आ रही है, करीब की नज़र में कोई परेशानी आ रही है, तो उसमें आप एल आई फोर्टीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा एक बहुत ही ज़बरदस्त यूज़ है इस पॉइंट का कि अगर इस मेरिडियन में कहीं भी कोई प्रॉब्लम आ रही है, इसके फ्लो में कोई प्रॉब्लम आ रही है, लाइक लार्ज इंटेस्टाइन में कोई दिक्कत आ रही है, तो उसको ये क्लियर करता है। ये बहुत अच्छा यूज़ होता है। साथ ही साथ अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी को बाहर की तरफ गले में सूजन है, स्वेलिंग है बहुत ज़्यादा, तो उसमें भी आप इस पॉइंट को यूज़ कर सकते हैं। तो इतने सारे यूजेज हैं इस अकेले पॉइंट के। बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त पॉइंट है गाइज और बहुत अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं आप इस पॉइंट को यूज़ करने के बाद। कितनी देर प्रेस करना है? बीस सेकेंड से दो मिनट तक सिर्फ, ठीक है। बीस सेकेंड से दो मिनट सफिशिएंट होते हैं किसी भी एक बिंदु पर प्रेशर देने के लिए। अगर आपको लगता है कि आपको दिन में दो बार प्रेशर देने की ज़रूरत है तो ध्यान रहे कि दोनों ट्रीटमेंट्स के दौरान जो बीच में आठ घंटे का गैप ज़रूर होना चाहिए। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और पसंद आई है तो इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। मैं मिलूंगी आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, ज़बरदस्त रहिए। बी हेल्दी, बी होलिस्टिक। जय हिंद।